कर दोस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे विटू चैनल में आप लोग का मैं उम्हेद करते हैं आप लोग अच्छे गोंगे और आज मैं आप लोग दिखाऊंगा कि ओबन के अंदर लुक कैसे गरम होती है और उसके अंदर कितना ड्रम लगाते हैं और कितना डिगरी पर दूसे टैंग में सिट के जाता है और इसके अंदर पैसेट नहीं लगा जाता है क्योंकि थ्वा कौम ही लगा जाता है कितना ड्रम लगाए हो क्योंकि गरम होता है तो बहुँ ज़्यादा फैल जाता है उपर तक माला जाता है और इसके अंदर यह ड्रम लगाए जाता है उपर का ढखन काट करके लगाए जाता है जो इसके अंदर दो सो किलो लुक रहता है वो सब खाली ड्रम है और इसको कम से कम एक साथ डिगरी का तंप्रेचर आना बहुँ ज़रूरी है तब यह सिफ्ट हो पाएगा चालू करने से पहले ढखकन को बंद कर दिये जाता है और जो सामने आप लोग देख रहे हो उसमें एल्डियो है उसमें 1000 लिटर की कैप सिटी है और एल्डियो का फुल फारम होता है लाइट डिजल ओयल चालू करते हैं कि अगे लगाते हैं कि अगे कि अगे शो यह स्थाथन कि महीं यह मुद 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 झाल झाल कर दो को आ कर ओो हमाने। कर सक्ता कत olması भला है को सपल श्य nutrients है है झाल अजा नहीं श्या है ओुITT थे प्रिबद कि अठेगा है अगे स्काइब है ताइ्छ कि अपाइ प्राइब स्काइब है जए देओ जर आढ़के शोगी है अधेद्ट आष आग अपनेज जगा ऑशित कि अजग कर दो दो में कर दो है जगर कि अजगा है तो टीरी तप्रेचर हो गया है लगाता तीन गांटा चलने के बाद और दो गांटा चलेगा तो एक सो साथ टीरी तप्रेचर हो जाएगा पाइपलेन करने के लिए तिन नीटर लग जाता है और रही बते लडियों की एक कोबन गरम होने के लिए अड़ाई सुल्टर लगता है तभी ये गरम हो पाता है इस तरह से पाइपलेन गरम करे जाता है बोटर गुमा के चेक के जा रहा है कि फिरी हो गया है कि नहीं और फिरी हो जाता है तो समझो के लाइन गरम हो चुका है लाइन गरम हो चुका है पाइपलेन का वाल खोला जा रहा है तब भी बिटीविन आएगा उबन से नहीं तो नहीं आएगा वाल खोल चुका है और इसके बाद इस स्टार्टर से मोटर को चालू किया जाएगा तो यह रिवार सुख बना परसा है फिर ठोड़र के बाद लो फर्वट गुबना करता है तो आप जागर के बिटीन उठाएगा काफी मेला तो लगाम है यह बन का अब आप चेक्के जाएगा है कि अखालिया भी नहीं कि अखालिया कि अखालिया कि एक साथा टिगरे तंप्रेचर होने पर बिल्कुल पानी की तरह हो गया रूप तैंग में शिफ्ट हो रहा है पुर्य पांच गंटा लगाया है एक साथा टिगरे तंप्रेचर होने पर ठंटे के दिनों में थोड़ा ज्यादा लगता है इसके बाद लुक और एक्रिकेट इस प्लांट से मिक्स होता है मिक्स करकर के साइट पे जाता है तब ही जाकर के रूड़ बनता है बैच्विस प्लांट है उमेद करते आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक कर दिजिएगा और एक प्यारा सा कोमेंट कर दिजिएगा कर दिजिएगा